नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का Digital GulabGuru चैनल पर। दोस्तों, आधार कार्ड की बड़ी अपडेट आई है, फिर से आप सभी लोगों को एक छूट मिली है। आपको जल्द से जल्द जो है अपने आधार कार्ड को अपडेट कर लेना है। कितने दिनों की डेट बढ़ाई गई है और किन किन लोगों को आधार कार्ड अपडेट करना ज़रूरी है और कैसे आप अपने आधार कार्ड को अपडेट कर सकते हैं, ये सभी जानकारी आपको इस वीडियो के अंदर मिलने वाली है। इसके लिए जो है सबसे पहले आपको गूगल ओपन करना है और गूगल के अंदर आपको लिखना है my aadhar. My aadhar लिखने के बाद जब आप इसे सर्च करेंगे तो my aadhar की पहली वेबसाइट मिलेगी my Aadhaar dot U I D I dot G O V dot in की। तो आपको जो है पहले ही वेबसाइट पर my aadhar की क्लिक कर देना है। इसके बाद जो है आप my aadhar की वेबसाइट पर आ जाओगे। वेबसाइट पर आने के बाद जो है थोड़ा सा नीचे की साइड में आने पर document update वाले सेक्शन में आप यहाँ पर डेट देख सकते हो। यहाँ पर जो है डेट को बढ़ा दिया गया है। अब ये जो डेट है वो चौदह तीन दो हज़ार चौबीस कर दी गई है। पहले ये जो डेट थी वो चौदह बारह दो हज़ार तेईस थी, लेकिन गवर्नमेंट ने जो है अब इस डेट को बढ़ा दिया है मार्च तक और ये बिल्कुल फ्री है। अब जो है आप अपने आधार कार्ड में जो डॉक्यूमेंट है वो मार्च तक जो है बिल्कुल फ्री में जो है अपडेट कर सकते हैं। अब आधार कार्ड में डॉक्यूमेंट जो है अपडेट किन लोगों को करना है, चलिए वो भी जानते हैं। सभी लोगों को आधार कार्ड में document update नहीं करना है, इतना आपको ध्यान देना है। केवल उन लोगों को करना है जिन्होंने जो है पिछले दस साल में अपने आधार कार्ड में कोई भी करेक्शन नहीं कराया है, यानी पिछले 10 साल में जिन्होंने अपने आधार कार्ड में कोई भी अपडेट नहीं कराया है, कुछ भी करेक्शन नहीं कराया है, तो उन्हीं लोगों को जो है document update करने की ज़रूरत पड़ेगी। वैसे जब आप my aadhar के पोर्टल पर लॉगिन करोगे तो ऊपर की साइड में जो है आपको एक मैसेज के थ्रू ही बता दिया जाएगा कि आपको आधार कार्ड अपडेट करना है या फिर नहीं करना है। तो चलिए जानते हैं कि अगर आपको आधार कार्ड अपडेट करना है तो कैसे करोगे और वो मैसेज आपको कैसे दिखाई देगा। इसके लिए जो है आपको ऊपर की साइड में ये जो लॉगिन का बटन दिखाई दे रहा है इस पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद ये थोड़ा सा प्रोसेस होगा। यहाँ पर आपको अपना आधार कार्ड का जो नंबर है वो डालना है। ये जो कैप्चा दिखाई दे रहा है सेम इस बॉक्स में भरना है और सेंड ओटीपी पर क्लिक करना है। आपके आधार कार्ड के साथ जो मोबाइल नंबर लिंक होगा उस मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी जाएगा, वो ओटीपी आपको नीचे भरना है। इसके बाद लॉगिन पर क्लिक करना है। इसके बाद जो है आप my aadhar के पोर्टल पर लॉगिन हो जाएंगे। आपके सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस दिखाई देगा। अब आप देखोगे कि मुझे जो है आधार कार्ड को अपडेट करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि यहाँ पर जो है कोई भी मैसेज दिखाई नहीं दे रहा है। लेकिन अगर आपको जो है आधार कार्ड अपडेट करने की ज़रूरत पड़ेगी तो आपको कुछ इस तरीके से मैसेज दिखाई देगा, जैसा कि आप देख सकते हैं। अगर आपको इस तरीके से मैसेज दिखाई दे रहा है तो इसका ये मतलब है कि आपको आपके आधार कार्ड को अपडेट करना ज़रूरी है। लेकिन हमने जो है पहले से ही अपडेट किया हुआ है, जिसकी वजह से हमें वो मैसेज नहीं दिखाई दे रहा है। लेकिन मैं आपको बता देता हूँ कि अगर आपको अपडेट करना होगा तो आप कैसे करेंगे। इसके लिए जो है आपको document update ये जो लिखा हुआ है आप इस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको जो है नेक्स्ट पर क्लिक करना है। यहाँ पर कुछ इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं, फिर आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है। आपकी जो आधार कार्ड की डिटेल है वो सारी की सारी जो है यहाँ पर दिखाई देंगी, आप जो है इन्हें देख सकते हो। नीचे आने के बाद जो है आपको यहाँ पर कंसल्ट करना है और यहाँ पर जो है नेक्स्ट पर क्लिक करना है। इसके बाद ये थोड़ा सा प्रोसेस होगा। अब आपने वेरीफाई कर दी है अपनी डिटेल, अब आपको अपलोड करना होगा कुछ यहाँ पर डॉक्यूमेंट, ठीक है। डॉक्यूमेंट की कुछ गाइडलाइन यहाँ पर बताई गई है कि जो भी आप डॉक्यूमेंट अपलोड करेंगे उसका जो साइज़ है वो ज़्यादा से ज़्यादा दो एम बी का होना चाहिए और जो आप फोटो बना रहे हैं वो जेपीजी फॉर्मेट में या फिर पीएनजी या फिर पीडीएफ में होनी चाहिए। इन्हीं तीन फॉर्मेट को जो है ये सपोर्ट करेगा। इसके बाद आपको थोड़ा सा नीचे आना है। यहाँ पर सबसे पहले आपसे मांगा जाएगा proof of identity. Proof of identity में आपको जो है जो भी आप डॉक्यूमेंट अपलोड करना चाहते हैं आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, यहाँ से वो डॉक्यूमेंट सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर जो है राशन कार्ड, जाति प्रमाण पत्र, PAN card, voter card, marriage certificate, marksheet, ये सारे जो है डॉक्यूमेंट यहाँ पर दिए गए हैं। ड्राइविंग लाइसेंस भी दिया गया है। तो जो भी आप जो है प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी में यहाँ पर जो है डॉक्यूमेंट देना चाहते हैं वो आप सिलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो है हम वोटर कार्ड ही दे देते हैं। वैसे मैं यहाँ पर जो है S C S T O B C certificate देने वाला था, लेकिन मैं यही दे देता हूँ। आपके पास अगर जाति प्रमाण पत्र है तो आप S C S T O B C certificate को यहाँ पर जो है सेलेक्ट करके अपलोड कर देंगे। इसके बाद आपको जो है व्यू एंड डिटेल अपलोड पर क्लिक करना है और जहाँ पर भी आपने वोटर कार्ड या फिर जो भी आप डॉक्यूमेंट अपलोड कर रहे हैं उसको स्कैन करके रखा हुआ है या फिर फोटो क्लिक करके उसको सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पर जो है अपलोड हो जाएगा। इसी तरीके से आपको यहाँ पर भी आना है, यहाँ पर भी आपको जो है क्लिक करके सेलेक्ट करना है और यहाँ पर भी जो है वही सारे लगभग जो है आपको डॉक्यूमेंट मिल जाते हैं, जैसे कि S C S T O B C certificate और इसके बाद जो है मैरिज सर्टिफिकेट, पासपोर्ट मिल जाता है, ड्राइविंग लाइसेंस, इसके अलावा बिजली का बिल, पानी का बिल और इसके बाद जो है वोटर कार्ड भी मिल जाता है नीचे की साइड में। तो हमने वोटर कार्ड को ही ऊपर भी सिलेक्ट किया था, हम यहाँ पर भी सिलेक्ट कर लेते हैं और यहाँ पर भी हम वोटर कार्ड ही अपलोड कर देंगे, यहाँ पर भी अपलोड कर देंगे, ठीक है। तो वोटर कार्ड सेलेक्ट करने से यही फ़ायदा है कि आपको प्रूफ ऑफ एड्रेस में भी ये आईडी मिल जाती है और प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी में भी मिल जाती है। और अगर आप पैन कार्ड सेलेक्ट करते हैं तो पैन कार्ड केवल जो है आपको यहाँ पर मिलता है, ठीक है, प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी में मिलता है पैन कार्ड। देखिए यहाँ पर दिया गया है, लेकिन अगर आप जो है इस पर क्लिक करेंगे तो इसमें पैन कार्ड नहीं दिया गया है प्रूफ ऑफ एड्रेस में। क्यों नहीं दिया गया है? क्योंकि पैन कार्ड पे जो है एड्रेस नहीं लिखा होता है। इतना कुछ करने के बाद अब आपको कुछ नहीं करना है, इस पर जो है कंसल्ट दे देना है और नेक्स्ट पर क्लिक करना है। नेक्स्ट पर जब आप क्लिक करोगे तो आपको जो है सबमिट हो जाएगा और आपसे जो है यहाँ पर पैसा बिल्कुल भी नहीं नहीं लिया जाएगा, बिल्कुल फ्री है, आपका जो है सबमिट हो जाएगा। सबमिट हो जाने के बाद जो है अब आपको पूरी तरीके से बाहर आ जाना है। अब आपका जो document update वाला प्रोसेस था वो कंप्लीट हो गया है और आपका जो है डॉक्यूमेंट 10 से 15 दिनों में जो है ऑटोमेटिक यहाँ पर अपडेट हो जाएगा। उसके बाद जो है आपको अगर ऊपर मैसेज आ रहा था तो मैसेज आना बंद हो जाएगा। इस तरीके से दोस्तों आप अपने आधार कार्ड में document update ऑनलाइन ही घर बैठे कर सकते हो। फिलहाल इस वीडियो के अंदर बस इतनी ही जानकारी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को LIKE SHARE SUBSCRIBE कर दीजिएगा। अगर आपके मन में कोई सवाल है तो आप हमें नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलेंगे फिर एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।